हम लोग परसेंटेज का एक क्वेश्चन देखेंगे जो फ्रेश और dry fruit से रिलेटेड है। इस प्रकार के प्रश्न को हम टाइप थ्री के जैसा बनाएँगे। टाइप थ्री के जैसा क्वेश्चन पढ़ेंगे। ताजे फलों में 68 परसेंट पानी है और सूखे फलों में 20 प्रतिशत पानी है। एक हज़ार के जी ताजे फलों से कितने सूखे फल प्राप्त किए जा सकते हैं? सोचो, जो फल है उसमें पानी भी है, सूखने के बाद पानी उड़ जाएगा, निकल जाएगा, तो फल तो उतना ही बचेगा जो खाने वाला पार्ट्स होगा ना। जो कांस्टेंट है उसी को लेके बनाएँगे। सॉल्व करते हैं। 68 परसेंट पानी है, मतलब जो fresh fruit है ना, 68 परसेंट पानी है, तो सोचिए उसमें कितना पार्ट्स खाने वाला होगा ना। 100 में से 68 घटा लीजिए तो 32 प्रतिशत हो जाएगा खाने वाला पार्ट्स। ये fresh fruit था। और dry fruit में 20 प्रतिशत पानी है और पानी बीस प्रतिशत पानी है, जरूर पानी कुछ उड़ गया होगा तो खाने वाला पार्ट्स बचा होगा 80 प्रतिशत। अब क्वेश्चन कह रहा है 100 केजी ताजे फलों से, 100 केजी ताजा फल है, fresh fruit 100 केजी, निकाल लेते हैं वैल्यू। Dry fruit percentage से परसेंटेज गया, परसेंटेज से परसेंटेज, एक शून्य से एक शून्य काट दीजिए, आठ चौका बत्तीस, चार, मतलब dry fruit हो गया चालीस के जी। ये हो गया आपका आंसर। ठीक है, तो क्वेश्चन कह रहा है, ध्यान से देखिए, सौ के जी ताजे फलों से कितने सूखे फल प्राप्त किए जा सकते हैं? तो चालीस के जी। अगला क्वेश्चन है, ताजे अंगूर में अस्सी प्रतिशत पानी है जबकि शुष्क अंगूर में दस प्रतिशत पानी है। यदि सूखे अंगूर का वजन अढ़ाई सौ के जी है तो यह जब ताज़ा था तब उसका कुल वजन क्या था? ताजे अंगूर का वजन निकालना है तो सॉल्व करेंगे। ताजे अंगूर में अस्सी प्रतिशत क्या था? पानी, तो बीस प्रतिशत खाने वाला पार्ट्स होगा कि नहीं होगा? जबकि शुष्क अंगूर में दस प्रतिशत पानी है तो लगभग नब्बे प्रतिशत भाग खाने वाला होगा। अब बोल रहा है यदि सूखे अंगूर का वजन अढ़ाई सौ के जी है, इसका वजन कितना है? अढ़ाई सौ के जी, नहीं, परसेंटेज से परसेंटेज, शून्य से शून्य काट लीजिए, दो से पैंतालीस मरतब में, तो fresh fruit कितना हो गया, पच्चीस गुने पैंतालीस, ग्यारह सौ पच्चीस के जी। आया समझ में? अब नेक्स्ट क्वेश्चन है।